Hello students, this is video number 5 of wave optics and third video on interference. As this is a very very important topic, हम लोग INTERFERENCE को अगर अच्छे से समझ जाएँ तो हमारे को वेव्स नेचर के बारे में काफ़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाती है। और ये टॉपिक बिल्कुल भी टफ नहीं है, थोड़ा सा लेंथी है, इसलिए कंफ्यूजिंग लगता है बहुत सी चीज़ों को, इसलिए अपने आप को थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग बनाना पड़ेगा, तब जाके हमें ये टॉपिक अच्छे से समझ आएगा। और इसको कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग बनाने के लिए ये, ये टॉपिक जो मैं आज का वीडियो बना रहा हूँ, इस पे ज़रा अच्छे से फोकस करोगे आप। हम लोगों ने INTERFERENCE में बड़ी डिटेल में ये बात की थी, which was very simple. मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि हम लोगों ने क्या बात की थी कि कंस्ट्रक्टिव INTERFERENCE कब होती है और डिस्ट्रक्टिव INTERFERENCE कब होती है। इसको कॉमन लैंग्वेज में अगर मुझे अंडरस्टैंड करना है तो I should say like this कि दो सोर्सेज अपनी वेव्स निकालती हैं, वो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे जाके मिलती हैं, जिस पर्टिकुलर पॉइंट पे जाके वो मिलती हैं उस पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या वो एक दूसरे को सपोर्ट करती हैं या एक दूसरे के अगेंस्ट चलती हैं। जब वो एक दूसरे को सपोर्ट करती हैं तो कंस्ट्रक्टिव INTERFERENCE, जब एक दूसरे के अगेंस्ट चलती हैं तो डिस्ट्रक्टिव INTERFERENCE। ये कहानी आपको क्लियर कट समझ आनी चाहिए जो मैं बात आपसे कर रहा हूँ। और दूसरी बात, अब इनके लिए कंडीशंस हमने लास्ट टाइम डेवलप की थी और कंडीशंस को याद रखना भी इट्स वेरी वेरी सिंपल। मैं आपको दोबारा से रिमाइंडर देता हूँ उसका कि कैसे हम कंडीशंस को याद रखेंगे। कंडीशंस को याद रखने के लिए you just know one thing, क्या ये अपने दिमाग में इतनी सी बात याद रखो, देखो कितना सिंपल है। कंस्ट्रक्टिव INTERFERENCE मींस दो वेव्स का इस तरह से, ये मान लो चलती जा रही हैं वेव्स, और किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे आके अगर वो ऐसे मिलें, ये कंस्ट्रक्टिव INTERFERENCE की कहानी आपको बता रहा हूँ। ये वो दो वेव्स हैं जो आपस में मिली और दोनों ने एक दूसरे को सपोर्ट किया। सपोर्ट कब करेंगी? जब पॉजिटिव पॉजिटिव मिलके और बड़ा पॉजिटिव बनाएँगे, नेगेटिव नेगेटिव मिलके नेगेटिव नेगेटिव मिलके और बड़ा नेगेटिव बनाएँगे। तो this is a case of constructive INTERFERENCE and I should say here कि भाई इन दोनों के फेज डिफरेंस कितना था, डेल्टा फाई लिख लो आप चाहे, डेल्टा फाई इन दोनों के बीच का कितना था, मतलब कि इन दोनों का फेज डिफरेंस कितना था, जीरो। यानी कि मुझे इधर से क्लियर कट समझ आ गया कि जब फेज डिफरेंस जीरो होता है तो कंस्ट्रक्टिव INTERFERENCE होती है। तो याद रख लो, इट्स वेरी सिंपल, आपके दिमाग में ये डायग्राम आनी चाहिए। मैं पर्सनली बिलीव करता हूँ कि न्यूमेरिकल्स में आप न्यूमेरिकल कर करके एक, एक बात अंडरस्टैंड करो मेरी, जो मैं अभी बात कर रहा हूँ आपसे, कि न्यूमेरिकल करने के बाद आपको फॉर्मूला याद हो जाना चाहिए। मैनी पीपल से कि भाई फॉर्मूलेज याद कर लो, I believe कि फॉर्मूले कभी भी याद नहीं किए जा सकते। सारी फिजिक्स के फॉर्मूले, कई लोग तो वो शॉर्ट हैंडआउट्स भी बनाते हैं कि भाई मैंने पूरी फिजिक्स के जितने भी फॉर्मूले यूज होते थे इन 50 पेजेस में लिख दिए या 10 पेजेस में लिख दिए। I don't believe in such things, ठीक है, कि ये सब गलत है, ये तरीका नहीं है पढ़ने का कि आप सारे फॉर्मूले याद रख लो। You can not expect कि आप फॉर्मूले याद रख के क्वेश्चंस कर सकते हो। इसलिए आपने क्या करना होता है, फॉर्मूला को याद नहीं करना होता। दो, दो तरीके बता रहा हूं आपको, फॉर्मूले को याद नहीं करना है। हमने न्यूमेरिकल इतने कर लेने हैं बार बार कि हमें फॉर्मूले याद हो जाएं, ठीक है, वन थिंग। सेकंड, सेकंड मुझे कॉन्सेप्ट बिहाइंड द फॉर्मूला बड़े अच्छे से मालूम हो जाए तो हमारे को वो कभी भी नहीं भूलेगा अगर कॉन्सेप्ट याद है। जैसे मैंने आपको बताया कि constructive interference is so simple कि भाई दो वेव्स को इकट्ठे जब मिलना है तो इस तरह की वेव्स होंगी तभी वो मिलेंगी। तो इसलिए हमें सामने सामने नजर आ रहा है यहां पे कि आपका डेल्टा फाई जब इक्वल टू जीरो होगा तो, तो क्या होगा, डेल्टा फाई जब इक्वल टू जीरो होगा तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगी, तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगी, ये हमें यहां से क्लियर हुआ। फाइन। एक दूसरी कंडीशन देखते हैं जरा, एक दूसरी कंडीशन देखते हैं, आओ देखें। मैं दो वेव्स बनाता हूं पहले, एक ये बनाई और एक ये बनाई। अब बताओ कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और destructive interference. Constructive, constructive, absolutely constructive. कितना फेज डिफरेंस है दोनों के बीच में? 2 पाई का। मैंने पहले भी आपको ये एक्सप्लेन किया है एक बार, लेकिन मैं आपको दोबारा इसलिए बता रहा हूं कि हम लोग इस मेन बात को ना भूल जाएं। When phase difference is 2 pi, फिर से अब देखो ना सामने सामने बात हो रही है कि भाई 2 पाई के फेज डिफरेंस पे क्या होगा, सिर्फ ये वाली वेव के साथ कुछ नहीं ऐड हो रहा, बाकी तो हर जगह ये एक दूसरे को सपोर्ट ही कर रहे हैं, नहीं तो इसलिए क्या होगा, इसलिए डेल्टा फाई जब 2 पाई होगा तो हम क्या बोलेंगे, फेज डिफरेंस यहां पे कितना है, 2 फाई का, 2 पाई का, 2 पाई मतलब पूरी वेव, 2 पाई मतलब पूरी वेव, अगर पूरी वेव आगे निकल गई तो पॉजिटिव पॉजिटिव फिर नजर आ जाने हैं इसको। तो इसलिए delta phi when equal to क्या, 2 pi, 4 pi, 6 pi, 8 pi, even multiple of pi, even multiple of pi, and we concluded from here कि when delta phi is equal to 2n phi, sorry, 2n pi, This is the condition for constructive interference. 2 pi का even multiple, I should say like this, 2 pi का even multiple. 2 pi, 2 n pi से ज्यादा याद रखना ये ज्यादा मेरे को अच्छा लगता है। क्या? 0, 2 pi, 4 pi, 6 pi, even multiple of pi, even multiple of pi पे आपको कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मिलेगी। सब अभी रिवीजन चल रही है, हम जो पीछे पढ़ चुके हैं मैं उसी को दोबारा दोबारा आपको बता रहा हूं कि आपको कंफ्यूजन ना हो, कभी भी ये याद रखने में प्रॉब्लम ना हो। कई बार ये भूलने का चक्कर रहता है, वो भूलना हमें कभी नहीं है, हमें ये हमेशा याद रखना है। उसी से हमारा ये सब पूरा का पूरा टॉपिक इंटरफेरेंस यहां से क्लियर हो जाएगा। फॉर्मूला एटलीस्ट ना भूले, कॉन्सेप्ट तो मैंने आपको बता ही दिया, और क्लियर करूंगा इस वीडियो के अंदर। जस्ट सी दिस, आपको खुद नजर आ रहा है यहां पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है। और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कब आया, कब आएगा यार? जब ये पॉजिटिव छूट जाएगा। सिर्फ पॉ-, पूरी वेवफॉर्म छूट जाएगी तो फिर कंस्ट्रक्टिव हो जाता है। आधी वेवफॉर्म छूटेगी तो होगा क्या कि पॉज-, नेगेटिव के साथ पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव के साथ नेगेटिव होगा, और अल्टीमेटली ये दोनों एक दूसरे को डिस्ट्रॉय करने लगेंगे। That is why the name is destructive interference. और कब आया, कब आया बताओ, क्या कंडीशन बनी यहां? When delta phi is equal to pi, when delta phi is equal to pi. अब बताओ, दिख तो रहा है सामने सामने डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ठीक है, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस सामने दिखाई दे रहा है। When delta phi is equal to 3 pi by 2, 3, पहले कितना लिखा था मैंने, पहले पाई, अब ये 3 पाई, 3 पाई, पाई बाई 2 नहीं, 3 पाई, देख लो 3 पाई, 1 पाई, 2 पाई, 3 पाई, 180 होता है ना ये इधर तक, तो पाई पाई पाई, 3 पाई, ऐसे 5 पाई के लिए भी होगा। तो क्या बना हमारा जनरल, क्या बन गया जनरल, जनरल बन गया हमारा delta phi equal to 2 pi, 3 pi, 5 pi. और एन की टर्म्स में बोलना हो तो क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे बताओ, ऐसे बोलेंगे odd multiple of pi, odd multiple of pi. और ऑड मल्टीपल ऑफ पाई को कैसे लिखते हैं मैं बताऊं आपको, two n plus one pi. और एन वेरीज फ्रॉम, यहां लिखना बड़ा जरूरी होता है, मैं बताऊंगा रीजन आपको, 0 1 0 से स्टार्ट होता है। कई लोग आपको देखने को मिलेंगे कि फाई लिखेंगे टू एन माइनस वन, ये भी वही है, ये भी वही है, लेकिन इसमें लिखोगे एन इक्वल टू 1 2 3। तो कई लोग प्रेफर करते हैं ये, इसका भी रीजन बताऊंगा आपको क्या। तो इसलिए आपने याद रखना है कि जब आप ऐसे लिखोगे तो आपने एन की वैल्यू क्या डालनी है पहले, 0, और कोई अगर ऐसे लिख रहा है तो उसने एन की वैल्यू पहले क्या डालनी है, पाई, सॉरी 1। तो ये ध्यान रखना, ये ध्यान रखना, ये बात भी अपने पास नोट करके रखो।
अब इसके बाद हम एक और बात करते हैं, पता क्या, कि this phase difference actually जो आपने दो सोर्सेज लेने हैं जिनकी आपने इंटरफेरेंस पढ़नी है, जिनकी, जिनके, जिन सोर्सेज से वेव्स निकल रही हैं, वो दोनों सोर्सेज कोहेरेंट हैं। कोहेरेंट का मतलब होता है वो बिल्कुल आइडेंटिकल सोर्सेज हैं, उनकी दोनों की वेवलेंथ बिल्कुल सेम है, वो दोनों बिल्कुल एक ही जगह से स्टार्ट हुए थे, एक ही टाइम पे स्टार्ट हुए थे, सब कुछ सेम था। तो फिर ये फेज डिफरेंस आया क्यों? This phase difference is because of, this phase difference is actually because of the path difference. कितना पाथ ट्रेवल करना है दोनों ने। आपको बताऊं, हम लोग फेज डिफरेंस वहां पे भी पढ़ते थे, in case of pure inductor, वहां पे भी साइन वेव थी which was lagging the voltage by an angle of 90 degree, pi by 2. वहां टाइम का डिफरेंस था, वहां, वहां इंडक्टर की करंट लेट स्टार्ट होती है टाइम के कारण, यहां पे पाथ के कारण पंगा पड़ा, पंगा नहीं, I mean to से, uh, phase difference आया, तो पाथ के कारण आया। तो जरा पाथ के साथ बात करें, जरा पाथ है क्या? पाथ तो मेजर होता है मीटर्स में, तो मीटर्स में मेजर होता है। तो एक बात समझो जरा, अगर मैं आपको याद करने का एक तरीका बताऊं भाई, एक चीज तो हमें क्लियर कट नजर आती है कि ये जो एक आप लिखते हो ना, ये इसको आप बोलते हो कि यार ये, ये टोटल इधर से लेके इधर तक बोले तो 2 पाई बोलते हो ना, 2 पाई। और अगर मीटर्स में बात करें तो इसी वेव को हम यहां से लेके यहां तक बोलते हैं कि ये this is one wavelength. तो यहां से एक रिलेशन मिला मुझे, क्या शॉर्टकट बता रहा हूं, याद रखने के तरीका बता रहा हूं, हाँ? मैं फिर उसको टेक्निकली भी बताता हूं आपको, ठीक है, कि लैम्डा मतलब 2 पाई अगर फेज डिफरेंस है तो लैम्डा आपका पाथ डिफरेंस होना चाहिए, ऐसे बोलते हैं। तो इसका मतलब 2 पाई और लैम्डा आपस में बराबर हैं, यानी पाई लैम्डा बाई 2 है, सामने सामने दिखाई दे रहा है। तो बस ऐसे ही आपको रिलेशन डेवलप कर लेना है, क्या कि अभी आपने क्या बोला कि आपका जहां फेज डिफरेंस क्या हो, 2 एन पाई हो तो वहां कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होती है, 2 एन पाई हो तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होती है। देखो इसको देखो जरा, तो अब मैं बोलूंगा जहां पे पाथ डिफरेंस डाल दो 2 पाई की जगह लैम्डा, तो आंसर आ जाएगा। एन लैम्डा हो तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होती है। ये लो, ये तो मैंने आपको याद करना अभी सिखाया च-, पीछे डायग्राम्स बना बना के, ये आपको इधर से सिखा दिया कि भाई ये याद, ऐसे याद रख ले। फिर बोलता हूं, अभी बोला तुमने, when delta phi is odd multiple of फिर मैंने बताया टू एन माइनस वन भी लिखते हैं लोग, डिफरेंस क्या है वो बताया मैंने आपको। वहाँ पे एन की वैल्यू वन से शुरू करनी है, यहाँ पे एन की वैल्यू जीरो से स्टार्ट करनी है। वो लिखने का भी उनका पर्पज है, कभी बात करूँगा आपसे, ठीक है। टू एन प्लस वन क्या, टू एन प्लस वन क्या था, ऑड मल्टीपल ऑफ पाई। तो भाई अब लिख दे, पाई की जगह क्या लिख देगा, यहाँ पे टू पाई है ही नहीं तो इसलिए मैं पाई का जुगाड़ निकालता हूँ। क्या मिला, पाई बाई टू, तो क्या लिखेंगे two n plus one lambda by two, खत्म। मैं तो कहता हूँ रटा मारो ही मत, मैं तो कहता हूँ आपको कॉन्सेप्ट जो मैंने अभी इन, इन ट्वेल्व मिनट्स में जो बताया ना, वो आपका कॉन्सेप्ट आपको फॉर्मूला भी याद करवा सकता है। बाकी इच्छा आपकी, अगर आपने रटे मारने हैं आप मार सकते हो, बट मैंने आपको ये बारह मिनट आपको इस चीज़ में सिर्फ लगाए, दोबारा रिपीट किया सारी कहानी को, इसलिए कि आपको फॉर्मूला याद करने में तकलीफ ना हो। फिर इसी बेसिस पे हम आज एक फर्स्ट न्यूमेरिकल स्टार्ट करते हैं। कॉन्सेप्ट आहिस्ता आहिस्ता बिल्ड करने लगा हूं मैं। देखो मैं ऐसा ले रहा हूं कि जो दो सोर्सेज हैं ना लाइट के, जिनकी इंटर, जिनकी वेव्स की इंटरफेरेंस के बारे में हम पढ़ रहे हैं, वो दो सोर्सेज जो हैं वो एक दूसरे से, जो दो सोर्सेज हैं वो एक दूसरे से मान लो लैम्डा डिस्टेंस पे पड़े हैं, टू लैम्डा ले लो, चलो टू लैम्डा डिस्टेंस पे है। ये आपका सोर्स एस वन है, ये आपका सोर्स एस टू है, ठीक है, बाद में लिखते हैं एस वन एस टू, छोड़ दो। एक सोर्स एस वन है, दूसरा सोर्स एस टू है। इनसे वेव्स निकल रही हैं, डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शंस में निकल रही हैं, इसमें कोई डाउट नहीं हमें। लेकिन हमें बोला गया है कि इधर की स्टोरी बताओ यार जरा क्या है, इस लाइन पे क्या होगा, इसके बारे में बात करने वाले हैं कि इस लाइन पे इंटरफेरेंस कैसी होगी। वेव्स तो, वेव्स तो हर जगह निकल रही है ना, वेव्स इधर ये ऐसे निकल रही है, इसकी वेव्स भी ऐसे निकल रही हैं, ठीक है, तो आपस में इंटरफेयर कर रही हैं। तो इंटरफेयर करने पे अल्टीमेटली क्या होगा उसको समझते हैं, अभी समझाता हूं आपको, ठीक है, ध्यान देना। यहां देखो, यहां पे एक पॉइंट है, यहां पे कहीं पे भी इस, इस पूरी जगह पे, यहां पे मान लो, यहां पे this point is, is P one, ठीक है, इस पी वन की बात करता हूं। क्या आप मानते हो कि इस पी वन पॉइंट पे जो वेव्स यहां से आएँगी, जो वेव यहां से निकलेगी, S2 से, ये S2 ले लो, इसको S1 ले लो, जो S2 से वेव निकलेगी उसको कितना ट्रेवल करना है, इतना L, कितना ट्रेवल करना है L। जो S1 से निकलेगी उसको कितना ट्रेवल करना है, 2 लैम्डा प्लस L, क्योंकि इन दोनों के बीच का गैप 2 लैम्डा मीटर है। Lambda is the wavelength, lambda is the wavelength जो इन दोनों सोर्सेज से निकल रही है। ये दोनों सोर्सेज जो हैं वो कोहेरेंट हैं, कोहेरेंट मतलब बिल्कुल सेम है, यानी कि उनका लैम्डा बिल्कुल सेम है, लैम्डा दोनों का डिफरेंट नहीं है, दोनों की वेवलेंथ बिल्कुल सेम है। तो मैं क्या बोल रहा हूं कि इधर से कितना निकला, इधर से इसने कितना डिस्टेंस चलना है एल, और इसने कितना डिस्टेंस चलना है 2 लैम्डा प्लस एल। तो यानी कि दोनों का पाथ डिफरेंस कितना हुआ, पाथ डिफरेंस हो गया 2 lambda plus L minus L, path difference. इसने चला 2 मीटर, इसने चला 5 मीटर, पाथ डिफरेंस कितना हुआ 5 माइनस 2, आंसर is 3। तो वेरी सिंपल, तो पाथ डिफरेंस कितना आया 2 lambda. The interesting part is L तो पिक्चर में आया ही नहीं। इसका मतलब यह हुआ कि इस पूरे एरिया में, इसका मतलब यह हुआ कि इस पूरे एरिया में यहां होता, यहां होता, यहां होता, यहां होता, कहीं पे भी ये पॉइंट पी वन होता, पाथ डिफरेंस 2 लैम्डा होता, पाथ डिफरेंस 2 लैम्डा होता। और अभी जो तुम्हें सारे फॉर्मूले याद करवाए, तुम्हें 2 लैम्डा देखते ही पता कैसा नजर आना चाहिए, मैं दिखाऊं तुम्हें। वैसे तो तुम्हें फॉर्मूला याद हो जाना चाहिए अब तक, ठीक है, नहीं तो बार बार थोड़ा ये वेव फॉर्म बनाते रहेंगे हम। 2 लैम्डा तुम्हें डायरेक्ट नजर आना चाहिए ऐसा। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की destructive interference, constructive. 2 lambda बोलते तुम्हें और क्या नजर आना चाहिए, phase difference four, four pi, four pi नजर आते क्या नजर आना चाहिए, तो मतलब एक ऊपर वाली वेव फॉर्म नजर आनी चाहिए और नीचे वाली वेव फॉर्म उससे फोर पाई, फोर, फोर पाई छोड़ के, फोर पाई छोड़ने का मतलब दो पूरी पूरी वेव फॉर्म छोड़ दो। 2 लैम्डा का मतलब भी दो पूरी पूरी वेव फॉर्म छोड़ दो, दो पूरी पूरी वेव फॉर्म छोड़ने का मतलब पॉजिटिव पॉजिटिव से मिलेगा, नेगेटिव नेगेटिव से मिलेगा। जब दो पूरी पूरी छोड़ दी, जब आधी छोड़ते हैं तब डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है। इन बातों को समझना है हमने, और इसीलिए आपको क्या बता दिया मैंने यहां पे कि यहां पे कौन सा इंटरफेरेंस होगा, यहां पे मतलब इस पूरे लाइन में, इस पूरे एरिया में, क्योंकि आपने देखा कि वो तो अल्टीमेटली एल पे डिपेंड कर ही नहीं रहा, तो इसलिए ये point P one, P two, P three, P four everywhere here it is always constructive interference, और ये पूरा ब्राइट स्पॉट होगा of intensity, of intensity फोर I not, ये भी हमने पढ़ा था कितनी इंटेंसिटी होती है जब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है, फोर आई नॉट। लेकिन आंसर तब आएगा जब दोनों की, दोनों, दोनों वेव फॉर्म्स, अ, जो दोनों सोर्सेज हैं उस दोनों की जो एम्पलीट्यूड है वो बिल्कुल सेम है। तो फोर आई नॉट लिख दो या टू ए लिख दो, ये समझाया है आपको सारा मैंने पहले। Similar condition will be here, यहां पे भी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस ही होगा, यहां पे भी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस ही होगा। ठीक है, ये सारी बात आपको समझ आ गई। ठीक है, इसके आगे बढ़ते हैं, इसके आगे बढ़ते हैं। अब हम और कुछ पॉइंट्स को भी डिस्कस करते हैं, ज़रा अच्छे से समझेंगे। इसके थ्रू मैं कुछ बातें आपको क्लियर करूंगा, आपको पता चल रहा हो, अगर कॉन्सेप्ट डेवलप हो गया तो प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन मैं इसके साथ काफ़ी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ, अभी समझेंगे हम ज़रा इसको। ये बिल्कुल सेंटर में मैंने एक लाइन ड्रॉ की, यहाँ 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 यहाँ, ठीक है। इस पूरे सेंटर पे क्या होगा, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, बात करें जरा। ठीक है, इस पूरी लाइन के ऊपर कहीं पे भी, इवन यहां पे भी, आप मुझे बताओ, पाथ डिफरेंस की बात करते हैं, तो जब आपने बिल्कुल सेंटर में ड्रॉ की तो क्या मतलब आपका कि क्या ये लेंथ और क्या ये लेंथ सेम है या नहीं। अगर ये लेंथ सेम है तो यानी कि दोनों वेव फॉर्म्स जो यहां से निकलेंगी, क्या उनको सेम, क्या उनको सेम डिस्टेंस ट्रेवल करना है कि नहीं करना है? बिल्कुल सेम करना है। तो इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगी। इसका मतलब जब पाथ डिफरेंस ये बनाने की जरूरत ही नहीं है वेव फॉर्म, आप सिंपल देख सकते हो कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आपका delta x equal to zero है, पाथ डिफरेंस इक्वल टू जीरो है। आप पढ़ लो पीछे मैंने जितना आपको अभी भी बताया, जब पाथ डिफरेंस जीरो है यानी phase difference equal to zero है, जब phase difference equal to zero है तो आज की पहली डायग्राम जो बनाई आपके लिए कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, तो इस पूरी लाइन पे भी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस ही होगा, no doubt about it, no doubt about it. तो ये चीज़ भी हमें क्लियर हो गई, ठीक है। तो इस पूरे जगह delta phi equal to zero है इस पूरी रेड लाइन पे, इतनी बात हमें क्लियर हुई है। और यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा तो यहाँ इंटेंसिटी कितनी होगी, फोर आई नॉट होगी, ठीक है। अब ये भी हमने बात कर ली। अब ज़रा मैं एक और बात आपसे करता हूँ। अभी तक आपको डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कहीं नहीं नज़र आई, इसलिए यहाँ पे अभी मैंने बात की, यहाँ पे देखो, यहाँ से जो वेव चलेगी और जो यहाँ से वेव चलेगी दोनों को सेम डिस्टेंस ट्रेवल करना है, इसलिए यहाँ पे वो अभी भी बताया मैंने आपको, ये वही, तो यहाँ पे डेल्टा एक्स इक्वल टू क्या है, जीरो है, ठीक है, समझ आ गया मुझे। यहाँ पे डेल्टा एक्स इक्वल टू क्या है, यहाँ पे सोर्स जो एस टू है, यहाँ पे जो सोर्स एस टू है उसकी वेव ने कितना ट्रेवल करना है? जीरो। सोर्स एस वन ही कितना ट्रेवल करना है? टू लैम्डा, यानी कि दोनों का डिफरेंस यहाँ पे, यहाँ पे डेल्टा एक्स इक्वल टू क्या होगा? टू पाई। यहाँ पे सिमिलरली डेल्टा एक्स किसके इक्वल होगा? टू पाई, बिल्कुल पाथ डिफरेंस टू पाई। समझ आ गई इतनी बात हमें। फिर हम बोलते हैं कि अगर यहाँ जीरो है, यहाँ पे पाथ डिफरेंस टू पाई है, तो बीच में भी कुछ पॉइंट्स होंगे। आओ जरा डिस्कस करें। यहाँ पे कहीं होगा कितना पाथ डिफरेंस, ठीक है, जीरो से टू पाई जा रहा है ना, यहाँ, यहाँ से यहाँ चल रहे हो तो जीरो से टू पाई है, तो बीच में कहीं होगा जहाँ पे लैम्डा बाई टू होगा, यहाँ पे कहीं पे होगा जहाँ पे लैम्डा होगा, यहाँ पे कहीं पे होगा जहाँ पे थ्री लैम्डा बाई टू होगा। थोड़ी डायग्राम छोटी बन रही है, मैं दोबारा बना रहा हूँ इसको, ठीक है। एस वन एस टू, इन दोनों के बीच में कितना गैप बोला? टू लैम्डा बोला हुआ है पहले से। सबसे सेंटर उठाया मैंने, यहाँ पे मैंने लिखा delta x equal to zero, आप सबको समझ आ गया। यहाँ पे मैंने लिखा delta x equal to two pi, वो भी आपको समझ आ गया। यहाँ पे मैंने लिखा delta x equal to two pi, वो भी मुझे समझ आ गया, ठीक है। इतनी बात समझ आई है अभी तक। जैसे मुझे यहाँ पे टू पाई लिखा, मुझे मैंने और भी चीज़ें लिखना शुरू कर दी। मैंने यहाँ लिखा, मैंने यहाँ लिखा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, मैंने यहाँ लिखा फोर आई नॉट, आपको वो भी समझ आ गया। लेकिन फोर आई नॉट लिखते टाइम एक अजम्पशन है, वो मैंने आपको बताई है कि हम मान के चल रहे हैं कि दोनों का एम्पलीट्यूड सेम है, जो दोनों वेव्स निकल रही हैं। अच्छा, यहाँ पे हमने लिखा delta x equal to two pi, यहाँ पे भी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, यहाँ पे भी फोर आई नॉट। तो किसी भी लैंग्वेज में बात की जा सकती है, इसलिए मैं सब कुछ लिख रहा हूँ। यहाँ पे भी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, यहाँ पे भी एम्पलीट्यूड कितना, फोर आई नॉट, ऐसे लिख दे, हो गया। अब मुझे दिख रहा है सामने कि भाई इस पूरे की कहानी ये है कि सेंटर में पाथ डिफरेंस जीरो है, वो तो तुम्हें रीज़न के साथ पता है, ठीक है। यहाँ पे कितना होगा, चलो इस तरफ चलता हूँ पहले, लैम्डा बाई टू, कहीं ना कहीं तो होगा ना लैम्डा बाई टू। यहाँ पे कहीं पे थ्री लैम्डा बाई टू, गलत बोलता है भाई, यहाँ पे लैम्डा बाई टू, यहाँ पे लैम्डा, यहाँ पे थ्री लैम्डा बाई टू।
ये टू लैम्डा लिखना था, टू पाई लिखा मैंने, two lambda, lambda by two, देखो zero, lambda by two, lambda, बीच में कहीं लैम्डा बाई फोर भी होगा, ऐसा कोई नहीं है, लेकिन हम, हम, हमें लैम्डा बाई फोर का कोई काम ही नहीं है। हमारे के लिए तो इंपॉर्टेंट क्या है, lambda by two, lambda, three lambda by two और टू लैम्डा, क्योंकि इधर से हमें पता चलता है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। मैं अच्छे से समझाऊंगा आपको, आप लेकिन रेडी रहो पहले समझने के लिए। तो यहाँ पे आपको मिलेगा ज़ीरो, इंटेंसिटी कितनी, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस लिखो पहले, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और इंटेंसिटी कितनी, ज़ीरो। यहाँ पे आपको मिलेगी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और इंटेंसिटी कितनी, फोर आई नॉट, ठीक है। और यहाँ थ्री लैम्डा बाई टू, तो थ्री लैम्डा बाई टू में यहाँ क्या मिलेगी आपको, यहाँ पे मिलेगी, अ, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और इंटेंसिटी कितनी, ज़ीरो, ज़ीरो लिख दिया मैंने, ठीक है, ज़ीरो लिख दिया, फोर आई नॉट, ठीक है। सेम स्टोरी यहाँ पे है, lambda by two, lambda, three lambda by two और लास्ट में टू लैम्डा तो है ही है। ये आधा होता है, ये पूरा है, ये, ये, ये डेढ़ है, वन पॉइंट फाइव है, ये टू लैम्डा है। तो इस तरह से आधा आधा करके हमने बांट दिया। इन बातों को हमने अंडरस्टैंड किया। यहाँ पे मैंने फिर से, अब मैं इन-, सिर्फ इंटेंसिटीज लिख रहा हूँ, यहाँ zero, four pi, sorry four I naught, यहाँ ज़ीरो। इसलिए जब ये इस लाइन को मैं पूरा स्टडी करूँगा, जब मैं दो सोर्सेज यहाँ पे इस तरह के रखूँगा, जब मैं दो सोर्सेज इस तरह के रखूँगा तो मैं क्या ऑब्जर्व करूँगा, ध्यान देना, यहाँ पे ब्राइट स्पॉट बनेगा, यहाँ पे भी ब्राइट स्पॉट बनेगा, यहाँ पे भी ब्राइट स्पॉट बनेगा, यहाँ पे भी ब्राइट स्पॉट बनेगा फोर आई नॉट इंटेंसिटी का। I naught is the intensity of a single source. एक सोर्स की इंटेंसिटी कितनी थी, आई नॉट, ठीक है। और यहाँ पे भी ब्राइट स्पॉट बनेगा, यहाँ पे डार्क बनेगा, ठीक है, यहाँ पे डार्क बनेगा। डार्क को कैसे दिखाऊं, ठीक है, डार्क को क्या कुछ और दिखा देता हूँ, कोई भी कलर दिखा देता हूँ। डार्क को ये कलर दिखा दो, ये डार्क, उल्टा किया वैसे मैंने, ये दिखाना चाहिए था ब्राइट, चलो कोई बात नहीं, आप याद रख लो, ठीक है। ये हो गया, ये देखो, अब समझना, मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ अभी। जो पिंक है ना सारे, ये सारी है ज़ीरो इंटेंसिटी, डार्क है, और जो आपके नेवी ब्लू है वो सारा का सारा आपका सारा का सारा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और इस तरह से है, ठीक है। एक चीज और देखो, इसके बीच की स्टोरी क्या है यार, इसके बीच की स्टोरी क्या है यार, इसके बीच की स्टोरी क्या है, इसके बीच की स्टोरी क्या है, तो बड़ी सिंपल है।
यहाँ इंटेंसिटी जीरो है, यहाँ four pi, four I naught है, यहाँ पे कहीं पे आई नॉट भी है, टू आई नॉट भी है, थ्री आई नॉट भी है, फोर आई नॉट यहाँ है। तो फिर न्यूमेरिकल पूछते टाइम वो इन्हीं के बारे में पूछ लेता है, भाई ये तो तेरे को कहानी पता है, थ्री लैम्डा बाई टू पे तेरे को जीरो मिलेगा, टू लैम्डा पे तेरे को फोर आई नॉट मिलेगी, बता कितने लैम्डा पे, कितने डिस्टेंस पे, कौन सी पोजीशन पे तेरे को टू आई नॉट मिलेगा, तेरे को आई नॉट मिलेगा। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं and that is never a difficult task to, uh, explain. ये फोर आई नॉट कैसे आया है ये भी आपको बता देता हूं। आपका बेसिकली इंटेंसिटी का फॉर्मूला जो है आई नेट का, when, when I1 is equal to I2 is equal to I naught, that is equal to है, uh, that is equal to है फोर आई नॉट, बैटरी भी खत्म हो रही है, four I naught cos square phi by two. देखो ये कहानी है, मैंने दोबारा बना दी ये डायग्राम। ये पूरा आपको इंटेंसिटी, ऊपर मैंने लिखे हैं पाथ डिफरेंस, कहाँ कहाँ कितना कितना पाथ डिफरेंस होगा, जहाँ जहाँ जितना जितना पाथ डिफरेंस होगा उसके अकॉर्डिंग मैंने इंटेंसिटीज लिख दी। और मैंने जो इंटेंसिटीज लिखी हैं आपको मालूम है कि आई नेट का जो आंसर आता है वो किसके इक्वल आता है, मैं लिख रहा था तब तो ख़राब हो गया वो, four I naught cos square phi, phi is phase difference, हाँ, phi is phase difference, phi upon two. ये फॉर्मूला हम यूज़ करने वाले हैं जब हमसे पूछा जाएगा कि बताओ कहाँ पे इंटेंसिटी आई नॉट होगी। जीरो की पोजीशन तो आपने मुझे दिखा दी, तुमने मुझे फोर आई नॉट की पोजीशन भी एग्जैक्ट बता दी, कहाँ कहाँ कितना कितने, अ, पाथ डिफरेंस पे क्या क्या होगा, बट कहीं पे जहाँ पे टू आई नॉट का path, uh, sorry, two I naught का इंटेंसिटी है, देखो आपको मैंने सिर्फ ब्राइट, बिल्कुल ब्राइटेस्ट बताया कहाँ बनेगा और बिल्कुल डार्केस्ट बताया कहाँ बनेगा। मैंने आपको लेकिन ये नहीं बताया कि कहीं पे मतलब इसके बीच की स्टोरी क्या है, क्या, क्या बीच में खाली है, क्या खाली कुछ नहीं है, वहां पे भी लाइट है, वहां पे भी लाइट है, यहां पे भी, यहां पे थ्री आई नॉट इंटेंसिटी की लाइट है डिक्रीजिंग, थ्री आई नॉट की, यहां पे टू आई नॉट की, फिर आई नॉट की, फिर जीरो। इवन कहीं पे थ्री बाई टू भी यूनिफॉर्म है, बिल्कुल कॉन्टिन्यूस है। वन पॉइंट फाइव आई नॉट की भी होगी, वन पॉइंट एट आई नॉट की इंटेंसिटी भी होगी, ठीक है। तो वो एग्जैक्ट निकालना है, मुझे पूछा जाता है कि बताओ कितनी इंटेंसिटी कहाँ कहाँ पे कितनी, मतलब एग्जैक्ट पोजीशन बताओ जहाँ पे आपको, ए, जहाँ पे आपको जो आई नॉट की वैल्यू, सॉरी इंटेंसिटी की वैल्यू है वो पर्टिकुलर कोई वैल्यू दे दी जाएगी, वो निकालना होगा, उसके लिए ये फॉर्मूला मुझे यूज़ करना पड़ेगा। तो इसके अंदर हमें ये समझ आया। और मैं थोड़ा सा इसको और एक्सटेंड करता हूँ, अगर इसी लाइन की बात अगर मैं करूँ तो इसी लाइन की बात करूँ तो इधर की बात हम कर चुके हैं, इधर की बात भी हम कर चुके हैं, अगर आपको याद हो तो स्टार्ट मैंने इधर से ही किया था, ठीक है। और फिर ये सेंटर की मैंने बात भी की थी आपके साथ, ये पूरे सेंटर लाइन की बात भी की थी आपके साथ। अभी तो मैं इधर की बातें भी आपके साथ करूँगा, ठीक है। तो अभी वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे हम। अभी तो मैंने जो इधर की पूरी लाइन ज्वाइनिंग की बात की, यहाँ पे ये सारा, यहाँ पे सोर्सेज के बीच का, यहाँ पे सोर्सेज के बीच का डिफरेंस जो है, सोर्सेज जो प्लेस्ड हैं दोनों, उन दोनों का जो आपस का डिफरेंस है वो कितना है, टू लैम्डा, टू लैम्डा का। तो ये बना पैटर्न, तो ये पैटर्न बना। अगर कुछ और होता तो कुछ और पैटर्न बनता, पैटर्न उसके अकॉर्डिंग बनेगा, पैटर्न थोड़ा चेंज हो जाएगा। सॉरी, पैटर्न तो उसके अकॉर्डिंग बनेगा जो आपके एस वन और एस टू के बीच में गैप है, वो आपको गैप फाइव लैम्डा बाई टू भी दे सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको बनाना पड़ेगा पैटर्न। ये पैटर्न मैंने किसके अकॉर्डिंग बना के दिया आपको, ये सब बताया। जब दो सोर्सेज, ये सोर्सेज हैं आपके S one and this one is S two, तो आपका इस तरह का पैटर्न तैयार होगा। ये आपने यहाँ समझने वाली बात इसमें ये है, ठीक है। तो यहाँ पे दो पैटर्न आपके, जो आपके अगर दोनों सोर्सेज के बीच का गैप अगर क्या होगा, it will be other than, ठीक। पहले तो इसको अंडरस्टैंड कर लेते हैं ना पूरा। तो यहाँ पे क्या है, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, यहाँ पे पूरा फोर आई नॉट है, कोई मतलब बीच में ऑल्टरनेट नहीं है। यहाँ पे भी पूरा फोर आई नॉट है, इस पूरी लाइन के ऊपर भी फोर आई नॉट है। वो मैंने आपको रीजन बताया, वो सब पाथ डिफरेंस के अकॉर्डिंग है, ठीक है। लेकिन बीच की कहानी जो है वो अलग है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा विजुअलाइज होना चाहिए। मैंने आपको टू आई नॉट वो भी बताया। मैं एक और एग्जाम्पल इसके साथ जल्दी बताता हूँ आपको, आपको थोड़ी क्लैरिटी और आ जाएगी। देखो ये मैंने नेक्स्ट एग्जाम्पल ली। अब क्या देख सकते हो यहाँ पे कि जो इधर का पार्ट है और जो इधर का पार्ट है, इधर पाथ डिफरेंस कितना होगा, आपको वही एल वाला फॉर्मूला लगा के देखो। यहां पे हर पॉइंट पे पाथ डिफरेंस जो है ना पूरा, यहां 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 यहां, हर जगह पाथ डिफरेंस जो है वो फाइव लैम्डा बाई टू है। और five lambda by two is the odd multiple of lambda by two, and odd multiple of lambda by two means odd multiple of phi. अगर हम फेज डिफरेंस की बात करें तो phase difference will be odd multiple of pi everywhere here. इसलिए ये सारी डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है यहां पे भी, यहां पे भी। ये पूरा डार्क स्पॉट दिखेगा आपको अगर दोनों की इंटेंसिटीज बराबर हुई तो। डार्क स्पॉट तब दिखता है अगर दोनों की इंटेंसिटीज बिल्कुल बराबर, अनइक्वल, सॉरी इक्वल हुई तो, दोनों सोर्सेज की इंटेंसिटीज। सेंटर पे बात करें, सेंटर पे बात करें, सेंटर पे तो पाथ डिफरेंस जीरो आएगा, हंड्रेड परसेंट जीरो आएगा, जो इन दोनों का सेंटर पार्ट है, बिल्कुल सेंटर, जहां पे पाथ डिफरेंस कितना है जीरो। जहां पे पाथ डिफरेंस जीरो होगा बिल्कुल सेंटर इन दोनों का, वो कितना है वो भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। इन दोनों का बिल्कुल सेंटर अगर मैं बात करूं तो वहां पे पाथ डिफरेंस जहां जीरो है, ठीक है, यहां पे पाथ डिफरेंस कितना होता है एस वन पे फाइव लैम्डा बाई टू, यहां पे पाथ डिफरेंस कितना होगा, फाइव लैम्डा बाई टू, और इस five lambda by two, five lambda by two के कारण यहां पे, यहां पे पाथ डिफरेंस कितना है, जीरो, यानी कि यहां पे इंटेंसिटी कितनी होगी, फोर आई नॉट, यहां पे इंटेंसिटी कितनी होगी, जीरो, यहां पे इंटेंसिटी कितनी होगी, जीरो। मतलब ये नहीं याद रख लेना कि सोर्सेज पे होती कितनी है, जो पिछली बार आई थी फोर आई नॉट, नो, हाँ सेंटर पे पक्का फोर आई नॉट आती है, चाहे जो मर्जी कर लो। अब यहां पे पाथ डिफरेंस कितना बोला मैंने आपको, जीरो, यहां पे कितना बोला, five I, five, lambda by two, यहां पे कहीं पे लैम्डा बाई टू होगा, यहां पे कहीं पे लैम्डा होगा, यहां पे कहीं पे थ्री लैम्डा बाई टू होगा, कहीं पे टू लैम्डा होगा, ठीक है। ये देखो यहां पे कहीं पे path difference lambda by two होगा, दिख रहा है ना सामने, जीरो से, जीरो से टू पॉइंट फाइव लैम्डा होता है, five by two lambda, five by two lambda का मतलब है टू पॉइंट फाइव लैम्डा, तो ये हो गया लैम्डा बाई टू, ये हो गया लैम्डा, ये हो गया थ्री लैम्डा बाई टू, और ये हो गया, खुद अच्छे से बनाना जरा इसको, ठीक है, four lambda, sorry two lambda, four lambda by two, two lambda हो गया। सेम इधर भी बनाओ, ठीक है, और मैं एक ही जगह बना रहा हूं, आप दोनों साइड से बनाना, ठीक है, अच्छे से बनाना। और यहां पे इंटेंसिटीज लिख रहा हूं, यहां पे कितनी थी, यहां पे कितनी थी, फोर, फोर आई नॉट, यहां पे कितनी होगी, फोर आई नॉट, यहां पे कितनी होगी, फोर आई नॉट। इसी तरह से यहां पे भी ऑल्टरनेट ऐसे ही बनेंगे स्पॉट्स, ठीक है, हाँ ऐसे। और, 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 और आपको क्या बताया, और यहां पे क्या होंगे, डार्क, डार्क, इसके बीच में भी डार्क, इसके बीच में भी डार्क, इसके बीच में भी डार्क, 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 डार्क। इनको फील करो प्लीज, अच्छे इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैंने आपको बताई। ये जितने ब्लू स्पॉट्स हैं जीरो इंटेंसिटी, जितने भी रेड स्पॉट हैं फोर आई नॉट, ठीक है, ये अपने पास नोट करो, अगर कोई डिफिकल्टी आएगी तो हम जरूर डिस्कस करेंगे। ये बता दिया। और मैंने जीरो की बात की, फोर आई नॉट की बात की, क्या हम, क्या कहीं पे बीच में वन आई नॉट भी इंटेंसिटी होती है, क्या कहीं पे टू आई नॉट भी होती है, कहीं पे थ्री आई नॉट भी होती है, कहीं पे one point five one I naught भी होती है? बिल्कुल होती है। It is a continuous pattern. यहां से इंटेंसिटी, अगर आप एक, एक रेड, एक रेड और एक ब्लू को उठाओ, मैं थोड़ा एनलार्ज करके बता रहा हूं आपको नीचे वाला पार्ट, ठीक है, एक रेड और एक ब्लू है ऐसा, तो इसके बीच की जो इंटेंसिटीज हैं, ये, ये क्या है, फोर आई नॉट, ये कितनी है, जीरो, तो इसके बीच में जो है वो एक ऐसी, ये डिक्रीजिंग इंटेंसिटी होगी, डिक्रीजिंग, यहां मैक्सिमम, यहां मैक्सिमम इंटेंसिटी, यहां जीरो इंटेंसिटी, यहां मिनी-, मिनिमम लिख लो, और बीच में डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग लिखो इसके ऊपर, डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग इंटेंसिटीज। ये समझो अच्छे से, मैंने बिल्कुल क्लैरिटी से आपको बता दिया, ठीक है। और क्लियर होगा जब हम और न्यूमेरिकल्स करेंगे, लेकिन ये इंपॉर्टेंट था आज का जो मैंने पार्ट पढ़ाया। कल हम क्वेश्चंस करेंगे इसके ऊपर। Thank you very much.